लूका पाँच का बत्तीस और मरकुस दो का सत्रह, आप लोग बाद में पढ़ लेना। यहां पे ऐसा लिखा है कि यीशु मसीह पापियों को बुलाने आया। हालेलुया। यीशु मसीह के आने के कम से कम पंद्रह सोलह उद्देश्य है जो हम सब नहीं बता सकते, पर एक चीज मैं आपको बताना चाहता हूं और आज कुछ चीजों का खुलासा करूंगा। लिखा है कि वो पापियों को बुलाने आया। ये बात ये साबित करती है, अगर आप ये विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह ने मुझे बुलाया है, कितने लोग विश्वास करते हैं? तो ये मानकर चलो कि हम पापी थे। कुछ लोग आज भी कहते हैं गलती हो गई ना, यीशु मसीह मैं पापी हूं। अरे आप पापी थे, अभी नहीं हैं। शादी हो गई तो भी कहते हम कुंवारे हैं। आप सोचो, एक, एक औरत जिसकी शादी हो गई वो बोलती है मैं कुंवारी हूं। ये सच है कि झूठ? अरे बोलो ना यार, थोड़ा बोलोगे तो अच्छा लगता है। बच्चे बोलते हैं तो माँ बाप को अच्छा लगता है। बहुत सारे माँ बाप है, समझ रहे हैं ना? हालेलुया। बच्चा नहीं बोलता है तो माँ बाप को टेंशन होता है। तो मुझे टेंशन मत दो, हमारी बातों पे अटेंशन दो। हालेलुया। तो जो है यीशु मसीह के जो आने का जो उद्देश्य है वो हमें समझना बहुत ज़रूरी है। अगर हम ये मानते हैं मेरे प्यारों कि परमेश्वर ने हमें बुलाया है, ये मेरे और आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है और बड़े गर्व की बात है। जमाने में लोग बहुत है, है ना, आपको परमेश्वर ने बुलाया है। इतना ही नहीं, परमेश्वर ने हम लोगों को पसंद भी किया है। इतना ही नहीं, परमेश्वर ने हम लोगों को चुना भी है। और सिर्फ इतना ही नहीं, परमेश्वर ने हम लोगों को अभिषेक भी किया है। हालेलुया। और हम लोगों को उसकी संतान होने का अधिकार दिया है। हालेलुया, है ना। तो आप ऐसे देखो, जो जिस जो चील का बच्चा है ना, वो बड़े इससे रहता है, रुतबे रुबाब से रहता है। शेर का बच्चा दहाड़ के रहता है। तो हम लोग खुदा के संतान हैं। हालेलुया। हम अधिकार और सामर्थ प्राप्त व्यक्ति हैं। तो हमने हमारे जीवन में हमेशा खुश रहना है, है ना। परिस्थितियाँ, आ, जो भी है होती रहेंगी। bible में जो बातें लिखी है वो पूरी होती रहेंगी। तो यीशु मसीह कहते हैं तुम इधर उधर मत ताकना, हमको सिर्फ ऊपर की ओर ताकना है। कुछ भी होगा हमारे जीवन में, परिवार में, हमारा यीशु है हमें बचाने के लिए। हालेलुया। तो यीशु मसीह पापियों को बुलाने आया। अब ये चीज आपको जो समझ में आना चाहिए कि एक समय था मेरे प्यारों, आप और हम लोग है ना हमारे जीवन में पापों में डूबे थे और आपको खुद को पता है, मुझे पता है कि हम सब लोगों ने हमारी ज़िंदगी में कितने गुनाह, कितने गलत, कितने गंदे काम किए। कुछ लोग इतने शरीफ है, कहते मैं पापी नहीं हूं, मैंने कोई पाप नहीं किया। ऐसे भी लोग हैं दुनिया में, पाप करके कहते मैंने कोई पाप नहीं किया। हालेलुया। तो ये बात मानकर चलो कि हम लोग हमारे जीवन में पापी थे, उसकी दया है कि उसने हमें बुलाया और अपना बनाया। अब हम आगे को पाप में नहीं जीना है। यीशु मसीह आया ही इसलिए कि पापियों को बुलाए और उनके उनके पापों से उन्हें मुक्त करे। हालेलुया। तो मेरे प्यारों, वापस हमने हमारे जीवन में पापों में नहीं जीना है। bible कहती है जो ढिठाई से पाप करता है, जो जानबूझ के पाप करता है, वो यहोवा का अपमान करता है, उसको आप पवित्र ठहराता है। हालेलुया। जानबूझ के जो पाप करता है उसके लिए bible कहती है कि नरक का जो आग का भट्टा है वो बाकी है। हालेलुया। सो यीशु मसीह जो आया पापियों को बुलाने के लिए, मैं परमेश्वर का शुक्रगुजार हूं कि उसने मुझे बुला लिया, मेरे सारे पाप उसने क्षमा कर दिए। अब मैं वापस पाप में नहीं जीना चाहता। हालेलुया। आज प्रभु में आकर भी बहुत सारे लोग मसीह में नहीं जी रहे, लेकिन वो मस्ती में जी रहे है ना। वो प्रभु के भय में नहीं, लेकिन वो पाप में जी रहे। तो यहाँ पे जो है हमको जानना बहुत ज़रूरी, कुछ बातें आपको बताऊंगा। जब यीशु मसीह दुनिया में पैदा हुए तो आप मत्ती एक का इक्कीस घर पे पढ़ लेना, लूका दो का दस पढ़ लेना और मत्ती दो का सात से ग्यारह पढ़ लेना। वहाँ पे अगर आप पढ़ेंगे तो जब यीशु मसीह जन्मा तो छः सात बातें जो हुई। सबसे पहला कि जब यीशु मसीह ने जन्म लिया तो उसने रात के अंधेरे में जन्म लिया। ये बात पता आपको? यीशु मसीह ने जन्म, जब जन्म लिया ना तो रात, रात के अंधेरे में जन्म लिया। हालेलुया। मैं कुछ प्रकाशन कहना चाहता हूं। यीशु मसीह ने दिन में जन्म क्यों नहीं लिया, रात में क्यों लिया, अंधेरे में क्यों लिया? ताकि आपके और मेरे जिंदगी में सदा उजाला रहे।
हालेलुया। लिखा है bible में कि अंधकार में, अंधकार में, दूसरा कुरिन्थियों चार का छह, कि अंधकार में ज्योति चमके और वो ज्योति यीशु मसीह है। हालेलुया। तो मेरे प्यारों, इस चीज को आपको समझना है कि यीशु मसीह दिन में जन्म ले सकते थे, लेकिन उन्होंने रात में जन्म लिया ताकि उसके लोगों के जीवन में सदा उजाला हो। और दूसरी चीज, जब यीशु मसीह ने जन्म लिया तो उसके लिए सराय में जगह नहीं थी ताकि हम लोगों के पास सदा रहने के लिए अच्छी जगह हो। हालेलुया। जब यीशु मसीह जन्म लिया, आपको पता है उसके माँ-बाप गरीब थे। कितने लोगों को पता है उसके माँ-बाप गरीब थे? बहुत कम लोगों को। हालेलुया। अगर एक पिक्चर कोई देख लेना, दस साल उसकी स्टोरी नहीं भूलता है। bible इतनी अच्छी बुक है, लोग पढ़ते रहते हैं, भूलते रहते हैं, पढ़ते रहते हैं, भूलते रहते हैं। हाँ, हमें याद रखना है वचनों को, जो हम पढ़ते हैं, जो सीखते हैं, हमें याद रहनी चाहिए। हालेलुया। और सच कहूँ, हमेशा याद वही चीज़ रहती है जिसमें हमारा दिल और दिमाग लगाते हैं, वही याद रहती है। जिसमें हमारा दिल और दिमाग लगाते नहीं है, वो चीज़ें हम याद नहीं कर पाते। हालेलुया, हालेलुया। तो जब यीशु मसीह ने जन्म लिया तो सराय में उनके लिए जगह नहीं थी ताकि हम लोगों के पास जीवन भर जगह रहे। और जब यीशु मसीह जन्मा तो उसे कफन के टुकड़ों में लपेटा गया ताकि हम लोगों के पास जीवन में हमेशा अच्छा कपड़ा रहे। अच्छा कपड़ा, मैंने कहा अच्छा कपड़ा। अब एक सच्चाई बोलूं, बहुत सारे विश्वासी लोगों को अच्छा कपड़ा अच्छा नहीं लगता, नहीं समझे। बहुत सारे लोगों को अच्छा कपड़ा अच्छा नहीं लगता। प्रभु के लोगों को वो कपड़ा अच्छा लगने लगा है जो संसार के लोगों को अच्छा लगता है। हेलो, क्या हो गया है मसीह लोगों को? आप सब विश्वासी हैं तो हम थोड़ा उस, वो उस हिसाब से आज हम क्रिसमस को मनाएंगे और उस हिसाब से हम परमेश्वर के वचनों को सीखेंगे। जब बच्चा बड़ा हो जाता है तो उसे नादानी पना के जैसे दूध नहीं पिलाते। हालेलुया। और आज का जो क्रिसमस है, आप सब जूने लोग हैं, मेच्योर लोग हैं, समझदार लोग हैं, तो मैं आज आपको कुछ चीज़ें आपको सिखाना चाहता हूँ।
हालेलुया। तो इस चीज को आपको समझना है। और यीशु मसीह जब जन्म लिए तो मैं आपको बता दूं, उनके माँ-बाप गरीब थे। ये बात मैं नहीं कह रहा हूं, bible इस चीज को बताती है। हालेलुया। लेकिन जैसे ही यीशु मसीह पैदा हुआ, उसके माँ-बाप, उनकी गरीबी खत्म हो गई, वो लोग बहुत अमीर हो गए। हालेलुया। बहुत अमीर हो गए, उनके बैंक में करोड़ों रुपए आ गया। अब आप बोलेंगे ऐसे कैसे, बताऊंगा आपको। जो कुछ वो कहूंगा सब सच कहूंगा, सच के सिवा कुछ नहीं कहूंगा। हालेलुया। और एक बात बोलूं, मेरी एक आदत है, किसी को अच्छा लगे ना लगे, लेकिन मैं सच बोलना पसंद करता हूं। आज अच्छे सेवक आपको बहुत मिलेंगे, लेकिन सच्चे सेवक बहुत कम मिलेंगे। और यीशु ने कहा, जब तुम सच्चाई को जानोगे तो सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। हालेलुया। और आपको बताऊंगा, जब यीशु मसीह जन्मा तो उसके माँ-बाप को इधर-उधर भागना पड़ा, बहुत भगदड़ करनी पड़ी, ताकि हम लोग हमारे जीवन में हमको स्ट्रगल या भगदड़ करना ना पड़े। वो अलग बात है कि प्रभु हम लोग के जीवन में कई बार कुछ होने देता, अलग बात है, लेकिन प्रभु के दिल में नहीं है कि उसके बच्चे हमेशा भटकते रहे और हमेशा, आ, उनके लाइफ में स्ट्रगल करते रहे। ऐसा हमारा खुदा नहीं चाहता। हालेलुया, हालेलुया। और जब यीशु मसीह जन्मा तो चारों तरफ विद्रोह था, सताव था, ताकि हमारे और आपके जीवन में सदा शांति बनी रहे। हालेलुया। और जब यीशु मसीह जन्मा तो उसे, अब बहुत महत्वपूर्ण बात आपको बता रहा हूं, जब यीशु मसीह जन्मा तो उसे बुद्धिमान लोग मिलने आए। हालेलुया। बुद्धिमान लोग उसे मिलने आए और उसे प्रणाम किया, उसकी आराधना की और उसे भेंट चढ़ाया। अब मैं आपको हकीकत बताना चाहता हूं, क्या है क्रिसमस। हर साल हमने आपको अलग-अलग रीति से सुनाया, लेकिन आज हम आपको खुलकर कुछ आपको बताना चाहते हैं। क्या बता सकते हैं? कुछ ही लोगों ने हाथ उठाया। चलो, जो बुद्धिमान लोग थे, हिंदी के bible में ज्योतिष लिखा है, लेकिन इंग्लिश में अगर आप पढ़ेंगे वाइस मैन लिखा है, बुद्धिमान लोग। अब ये चीज आपको समझना बहुत जरूरी है। जो बुद्धिमान लोग थे ना, वो मसीह के जन्म के बारे में उनको बहुत पड़ी थी। जो बुद्धिमान लोग थे वो मसीह को मिलना चाहते थे, उसको देखना चाहते थे।
ये एक बुद्धिमान इंसान की पहचान है कि वो हमेशा यीशु को अपने जीवन में देखना चाहता है। बुद्धिमान आदमी की पहचान है कि वो यीशु को मिलने के लिए तरसता है। हेलो, मैं नहीं कहूंगा आप बुद्धिमान है कि नहीं है, मैं कुछ नहीं कहूंगा, ना आपके लिए ना मेरे लिए। लेकिन bible जो कहती है कि बुद्धिमान लोग, उन्होंने कहा कि हमने एक तारा देखा जो मसीह के जन्म के लिए है, है ना, और तारा जहां रुक गया, ये बुद्धिमान लोग याद रखिएगा वहीं पे रुक गए। और तारा कहां रुका पता है? तारा मैग्नेट माइंड था, स्टिकर माइंड नहीं था। तारा बराबर वहीं पे रुका। देखो, तारे भी जानते हैं मेरा मालिक कौन है। तारों को पता है, ए तारों को पता है कि मैंने कहां ठहरना है और कहां नहीं ठहरना है। आज प्रभु के लोग कहीं पे भी ठहर के कुछ भी देखते करते रहते। बुद्धिमान बनो कि आपके जीवन में हर समय आपने कहां ठहरना है और कहां से आपने निकल जाना है, क्या चीज देखना है, क्या चीज नहीं देखना है, क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना, क्या करना है, क्या नहीं करना, ये बुद्धिमान लोग सोचते हैं। अगर आप अपने आप को बुद्धिमान मानते हो या मैं अपने आप को बुद्धिमान मानता हूं, तो हमारी जो बुद्धिमत्ता है वो दिखाई देनी चाहिए। तो तारे को पता है कि मेरा सहारा कौन है, मेरा सृजनहार कौन है, मैंने कहाँ रुकना है। तारा बराबर वहीं रुका, कहाँ? जहां यीशु का जन्म हुआ था। आप सोचिए, अभी तारा कोई इंसान नहीं है, लेकिन तारे भी जानते हैं। मुर्गा जानता था मेरा मालिक कौन है। मुझे पता नहीं आप में से हमने फेसबुक लाइव पर प्रचार किया था, आप में से कितने लोग ने ये बात को सुना? मुर्गा मछली कितने लोग ने सुना था? बाकी लोग पता नहीं क्या हुआ था। हालेलुया। एलिया के टाइम जो कौवे आते थे दिन में दो टाइम, सुबह शाम आके रोटी बोटी दे के जाते थे एलिया को। मैं आपको बता दूं, वो कौवे एलिया के पाले हुए कौवे नहीं थे। हालेलुया। उन कौवों को एलिया ने पाला नहीं था। दूसरी चीज, कौवों को पता भी नहीं एलिया कौन है, लेकिन कौवों को यह पता है मेरा मालिक कौन है। और जब मालिक ने हुक्म दिया कि सुबह शाम रोटी बोटी ले जाके मेरे दास को देना, तो ले जाके उसके दास एलिया को देते थे।
मछली जो थी योना के टाइम, योना ने मछली नहीं पाला था, मछली नहीं जानती थी कि योना कौन है, लेकिन मछली ये जानती थी कि मेरा खुदा कौन है। और खुदा ने कहा मछली से योना को निगल ले तो निगल लिया, फिर कहा उगल दे तो उसने उगल दिया। हेलो, मुर्गा पतरस ने नहीं पाला था, मुर्गा नहीं जानता था पतरस कौन है, लेकिन मुर्गा जानता था कि यीशु कौन है। और परमेश्वर ने मुर्गे को कहा था कि पतरस जैसी बार जैसे तीन बार नकारेगा तूने बांग देना है, वरना वो तेरी जिंदगी का आखिरी दिन होगा, फिर तू बोल नहीं पाएगा। मुर्गा सारी रात जागा। हेलो, ये सच्चाई कह रहा हूं। मुर्गा उस रात सोया नहीं, क्योंकि उसको डर था अगर मैं सो गया तो हमेशा के लिए सो जाऊंगा। तो प्रभु का आज्ञाकारी रहा मुर्गा कौन, लेकिन पतरस नहीं रहा। हमको मुर्गे से सीखना चाहिए, मछली से सीखना चाहिए, कौवे से सीखना चाहिए कि कैसे परमेश्वर का आज्ञाकारी रहे। जो भी चीज bible में लिखी है करो, उसको आंख मूंद के करो, जो लिखा मत करो उसको मत करो। यही है मसीह जिंदगी। क्या है मसीह जिंदगी? जो भी bible में लिखा है करो उसको करो, जो लिखा मत करो उसको मत करो। दुनिया इधर का उधर हो जाए, जिसको जो सोचना सोचे, जिसको जो बोलना बोलो। मैं तो एक अलग खोपड़ी का इंसान हूं। हालेलुया। मैं एक अलग खोपड़ी का इंसान हूं। मेरा जिंदगी का यही नियम है, जो कुछ मेरे प्रभु को पसंद नहीं है मैं नहीं करूंगा, और जो उसे पसंद है मैं बिंदास करूंगा, फिर किसी को अच्छा लगे ना लगे। मेरा मालिक है वो, जिंदगी मुझे उसने दी है, दिमाग, आंख, हाथ पैर उसने दिया है। हालेलुया। अगर मैं उसकी नहीं सुनूंगा तो किसकी सुनूंगा? हालेलुया। भले इस जिंदगी में सुनो सबकी, लेकिन करो रब की। सुनो सबकी, करो रब की। बहुत बार, बहुत बार लोग आपको ऐसा वैसा बहुत कुछ बोलेंगे, ओके ओके करने का, फिर घर में जाने का, घुटने में आने का, प्रभु यीशु आप क्या बोलते हो? मेरे पड़ोसी ने ऐसा बोला, मेरी सहेली ने ऐसा बोला, मेरे माँ बाप ने ऐसा बोला, मेरे अंकल आंटी ने ऐसा बोला, मेरे भैया भाभी ने ऐसा बोला, पर यीशु तू क्या बोलता है? यही हमारा जिंदगी जीने का अंदाज होना चाहिए कि हम उसके हैं और उसी की सुनेंगे। हालेलुया। आपका ऐसा लाइफ स्टाइल को बनाओ कि मैं उसका हूं और उसी की सुनूंगा। इसलिए जिंदगी में आप जिसको सबसे प्यारा चुनते हो हमेशा उसी की सुनते हो। तो मैंने मेरे जीवन में यीशु को सबसे बढ़कर चुना है और इसीलिए उसी का सुनता हूं।
हालेलुया, हालेलुया। तो जो तारे को पता है, है ना, और कौवे को पता है, मछली को पता है, मुर्गे को पता है, बहुत सारे ऐसे उदाहरण है bible में, कैसे वो लोग प्रभु के आज्ञाकारी रहे। आंधी तूफान को भी पता है यीशु कौन है। जब यीशु ने कहा शांत रहे, थम जा, तो आंधी तूफान भी थम गए। लेकिन हम प्रभु के लोग कई बार ऐसा तूफान मचाते हैं। <laughs> समझ में आ रहा है? कई बार हम प्रभु के लोग ऐसा तूफान मचाते हैं, जहां जाते हैं वहां झगड़ा करके आ जाते लोग। घर में तूफान मचा देते हैं, पड़ोस में तूफान मचा देते हैं, और एक ही झंडा रहता है, हम विश्वासी है। हेलो, आज कुछ अलग ही बोलूंगा। हालेलुया। हमारा परमेश्वर शांति का परमेश्वर है। आप बस में जाओ, ट्रेन में जाओ, रिक्शे में जाओ, बाजार में जाओ, कहीं पे भी जाओ, याद रखो हम शांति के परमेश्वर के पुत्र हैं। हर जगह ऐसी शांति छोड़ के आओ कि लोग भूल ना पाए। मैं आपको सच्चाई कह रहा हूं, कहीं पे भी जाओ, ऐसा ऐसा आनंद छोड़ के आओ, वहां पे ऐसी शांति छोड़ के आओ, लोग आपको याद करना चाहिए। और कई लोग का ऐसा स्वभाव है कि एक बार कहीं गए तो वहां के लोग तौबा करते हैं, ये व्यक्ति ना आए तो अच्छा है। <laughs> तो हम मसीह के आने का उद्देश्य जो आपको बता रहे, जल्दी से, जो बुद्धिमान लोग थे, जो, जो बुद्धिमान लोग थे, ध्यान से सुनिए, वे यीशु को मिलने आए। हेलो, मैं ये मानता हूं आप लोग बुद्धिमान लोग हैं, कमाल है, मैं मान रहा हूं, आप नहीं मान रहे। बाजू लोग बोलो मैं बुद्धिमान हूं, क्योंकि आप और हम किसको मिलने आए? यीशु को। लेकिन सच्चा बुद्धिमान कौन है मालूम है? जो क्रिसमस को आता है वो बुद्धिमान नहीं है। असली बुद्धिमान कौन है मालूम है? जो रोज अपनी जिंदगी में व्यक्तिगत रूप से यीशु को मिलता है। जब लोग मुझे पूछ रहे थे क्रिसमस है, क्रिसमस है, है ना, बच्चे लोग हैं, एक्साइटमेंट, पर मेरे मन में कुछ बात याद आ रही थी कि क्रिस्त जो है वो तो रोज इनके जीवन में, घर में मौजूद है, है ना। कई बार ऐसा होता है, हम, मैं आपको सच्चाई कहना चाहता हूँ, बहुत सारे विश्वासी लोगों के जीवन में महीना महीना ऐसे निकल जाता है, प्रार्थना नहीं, bible नहीं, लेकिन त्योहार के टाइम कहाँ से वो एक्साइटमेंट आता पता नहीं। क्रिसमस, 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 साल भर निकल जाता है, क्रिसमस में मस्त नहीं रहते, अपने काम में व्यस्त रहते, और फिर क्रिसमस में क्रिस्त में मस्त होना है।
तो मैं आपको कुछ सच्चाई सिखा रहा हूं। बुद्धिमान व्यक्ति यीशु को मिलने के लिए तरसता है। बुद्धिमान व्यक्ति यीशु को मिलना पसंद करता है। बुद्धिमान व्यक्ति यीशु से बात करना पसंद करता है। और ये बुद्धिमान लोग जो है वो यीशु को मिलने आए। कैसे? बड़ा भीड़ लेके नहीं आए, व्यक्तिगत रूप से। हेलो, हालेलुया। कह रहे मसीह कहाँ जन्मा है, हम उसको मिलना चाहते हैं। किसको? यीशु को। आज ये बात लोगों के जीवन से शैतान ने निकाल दिया है। आज यीशु को मिलने के लिए मुझे नहीं पता हम कितने प्रभु के लोग तरसते और तड़पते हैं। कई लोगों को फर्क ही नहीं पड़ता इस बात से कि मैंने इतने दिन दुआएं नहीं की, मैंने bible नहीं पढ़ी। बुद्धिमान बनो, सच्चा बुद्धिमान जो यीशु को मिलना पसंद करता है। दूसरी, दूसरी पहचान क्या है बुद्धिमान की? ऐसा लिखा, उन्होंने यीशु मसीह को प्रणाम किया। इंग्लिश में बहुत अच्छा लिखा, वर्शिप हिम, उसकी आराधना की। कलीसिया, अगर हम बुद्धिमान दुल्हन के जैसा बनना चाहते हैं, दूल्हे के साथ जाना चाहते हैं, तो उसकी आराधना करना सीखो, उसकी स्तुति करना सीखो, उसकी महिमा करना सीखो। आज बहुत सारे विश्वासी लोग, मैं आपको सच्चाई कहना चाहता हूं, पिक्चर के गानों पे नाचते हैं। समझ में नहीं आता कि वो मसीह है या फिर और कोई। हमको 22 साल हो गया, कितना? 22 साल होके गया। हमारे सोसाइटी में कई बार सैलून में जाते, वहां पे मॉल में जाते, उधर कितनी जगहों में हम जाते हैं। और आपको पता है जमाना कैसे हो गया है, ऐसे ऐसे गाने, ऐसे ऐसे म्यूजिक, लेकिन सुनो, खुदा गवाह है, हमें फर्क ही नहीं पड़ता। हेलो, एक कहावत सुनी है, दिल लगा गधे पे तो परी क्या चीज है। अभी आप समझेंगे नहीं, आप और हम लोग गधे हैं और यीशु ने हमसे दिल लगाया है। Hallelujah, hallelujah. तो हम यीशु के प्यार में इतने खो गए हैं, हम कहीं पे भी जाए और कौन सा भी गाना बजने दो, खुदा गवाह है, हमें फर्क नहीं पड़ता। लेकिन कई बार विश्वासी लोग सैलून में, मॉल में बजता रहेगा ना थोड़ा, थोड़ा सा ठुमका, जैसे हिलता है कान का झुमका। आपको पता है पवित्र आत्मा दुखी होता है। bible कहती तुम तुम्हारे नहीं हो, तुम्हें खरीद लिया गया है, अब तुम उसके हो। हालेलुया। बाजू लोग बोलो, अब हम हमारे नहीं हैं, अब तो हम उसके हैं। हालेलुया। सो बहुत सारे विश्वासी लोग उनके मोबाइल में फोन करो, पिक्चर गाना बजता, पिक्चर गाना सुनते हैं, पिक्चर गाने पे डांस करते हैं। मैं आपको सच कहना चाहता हूँ, पवित्र आत्मा इतना दुखी होता है कि जिन गीतों में उसकी महिमा नहीं है, विश्वासी लोग वो सुनते हैं, वो बजाते हैं, वो करते हैं। आप कभी भी मेरा मोबाइल का रिंगटोन सुन लो, मेरा पूरा मोबाइल चेक कर लो, मैं आपको सच कहता, मुझे जरा भी खौफ नहीं। लेकिन कभी-कभी लोगों का मोबाइल छूते ही छूते हैं मोबाइल, करंट उसको लगता है। कई लोग अपने माँ-बाप से भी कहते हैं मेरा मोबाइल नहीं छूना। ऐसा क्या है उसके अंदर बिटिया, बेटे ऐसा क्या है तेरे फोन में कि तेरी मम्मी अगर तेरे फोन को छूती तो तुझे डर लगता है। मैं सच्चाई कह रहा हूँ, मेरे मोबाइल को, मेरे चार पांच मोबाइल जो भी है, कभी भी किसी को भी चेक करना है आप चेक कर सकते हैं। चाहे मेरा फेसबुक चेक करो, चाहे मेरा व्हाट्सएप चेक करो, चाहे मेरा कुछ भी चेक करो, मैं आपको मैं सच्चाई कहना चाहता हूँ। ये, ये इससे जुड़ा हुआ चीज़ है। मसीह जन्मा, लेकिन हम कर क्या रहे मसीह को लेकर? हेलो, हमारा पूरा पूरा हमारा फेसबुक आप खंगाल डालो, एक भी ऐसी चीज आप निकाल दो जो bible के खिलाफ है, आप जो बोलेंगे मैं हार जाऊंगा। फोटो से लेकर वीडियो से लेकर जो शेयर किया है, हर चीज से लेकर, हमारे पास समय नहीं है आपको बताने के लिए कि प्रभु के लोग आज पवित्रता में नहीं जी रहे, प्रभु के भय में नहीं जी रहे। देखो, ये हर साल क्रिसमस आएगा, हम इकट्ठा होंगे, हम मनाएंगे, बाद में साल भर हमारी, हम, हमारी मनमानी की अपने हिसाब से ज़िंदगी जी रहे, तो कुछ हमें फ़ायदा नहीं है। हेलो, एक दिन हम प्रभु की महिमा करेंगे, एक दिन हम प्रभु की स्तुति करेंगे, बाकी दिन हमारी, हम हमारी ज़िंदगी जिएंगे, तो वो क्रिसमस नहीं है। क्रिस्त में हमेशा बने रहो तो, तो क्रिसमस जिंदगी भर का होता है। तो जो बुद्धिमान लोग थे, हालेलुया, वो यीशु को मिलने, मिल, मिल, मिलने को आए, और इतना ही नहीं, वो आके उन्होंने क्या किया? आराधना किया। बुद्धिमान लोग हमेशा परमेश्वर को अपने जीवन से, अपने बातों से, अपने विचारों से, अपने कामों से, अपनी आदतों से उसको आराधना देते हैं, महिमा देते हैं।
हालेलुया। क्या आज हम बुद्धिमान हैं? क्या परमेश्वर को आराधना देते हैं? हमारा स्वभाव, हमारा चाल चलन, हमारी सोच, हमारी बातें, हमारा रवैया, हमारे काम क्या प्रभु को महिमा दे रहे हैं? अगर दे रहे हैं तो वो क्रिसमस है। साल में एक दिन क्यों, रोज मनाओ ना। ये तो हम सामूहिक रीति से करते हैं, ठीक है, पर व्यक्तिगत रूप से आप क्रिसमस मनाओ। Hallelujah, hallelujah. और तीसरी जो चीज है, ऐसा लिखा है कि उन्होंने भेंट दिया। भेंट में क्या दिया? सोना दिया, लोबान दिया और गंधरस दिया। सोना क्यों दिया? क्योंकि वो राजा था यीशु मसीह। लोबान क्या दर्शाता है? आराधना को दर्शाता है, खुशबू को। और जो गंधरस था कि यीशु मसीह एक दिन मरेगा, क्योंकि उस समय जब लोग मरते थे तो उनके शरीर पर, मरे हुए शरीर पर ये जो गंधरस है इसको लगाते थे। तो ये तीन चीजें जो है उसके राजा होने को, उसकी आराधना होने को और उसके मृत्यु होने को दर्शाता है। और आपको बता दूं, तीन बुद्धिमान लोग, अब इस बात को आपको समझना है, तीन बुद्धिमान लोगों ने क्या दिया? सोना। तो क्या दिया होगा? सोने में क्या दिया होगा? आपको क्या लगता है? ऐसा छोटा सा, कई लोग मालूम किसी किसी की शादी में ना छोटा सा दे देते, हमारी शादी में आया था छोटा सा। हालेलुया। हमारी शादी में बहुत गिफ्ट आए थे, जो इनवलप थे ना उसमें दस-दस रुपए थे। जिसको भी शादी में अगर इनवलप में दस रुपए आए, पहला पलट के देखेंगे कौन है रे, इसकी शादी में मैं चिल्ला डालूंगा। हेलो, मेरे साथ बहुत कुछ ऐसा हुआ है। हालेलुया। लेकिन मैंने वो सब नहीं सोचा। मेरी सोच ये है, जिसको जो देना है वो देता है, जिसको जो प्यार करना है करता है। जब हम किसी को देंगे, हम प्यार करेंगे तो तुमको हम हमारा प्यार दिखाएंगे। हालेलुया। कौन प्रभु के लिए कैसे जीता मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं प्रभु के लिए कैसे जीता हूं वो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हालेलुया। आप अपना प्यार दूसरे को दिखाओ। हेलो, आप अपना प्यार दिखाओ। यीशु ने अपना प्यार दिखाया कि नहीं?
हाँ, उसने अपना प्यार दिखाया कि नहीं? वैसे दूसरे को आप अपना प्यार दिखाओ। तो यहाँ पे जो है उन्होंने सोना दिया। क्या दिया? सोना दिया। अब सोचो तीन बुद्धिमान लोग जब सोना दिए होंगे, आपको बता दूँ यीशु मसीह के माँ बाप की लॉटरी लग गई, क्योंकि वो चिंटा सा ऐसा, वो नत के जैसा ऐसा नहीं था। आपको बताना चाहता हूँ, ये जो बुद्धिमान लोग थे ये लोग बहुत बहुत अमीर थे और इन्होंने इतना सोना दिया, एक व्यक्ति भी, दूसरा भी, तीसरा व्यक्ति, तीनों ने मिलकर सोना दिया। और उस दिन यीशु मसीह के माँ बाप की गरीबी अमीरी में बदल गई। और आपको बता दूँ, बहुत सारे विश्वासी लोगों को आज भी पता नहीं, वो सोचते हैं यीशु मसीह गरीब था। कौन कहता है कि यीशु मसीह गरीब था, बेकार है करना इस तरह की बातें। असल में तो यीशु मसीह इतना अमीर था कि उसके कपड़े फाड़ के लोगों ने आपस में बांटे। हालेलुया। bible में लिखा है कि वो अमीर होकर भी, याद रखिएगा वचन क्या कहता है, वो अमीर होकर भी हमारे लिए, आपके लिए गरीब बना। यानी कि यीशु मसीह गरीब नहीं था। bible कहती है कि वो अमीर होकर भी, और कैसा अमीर? अमीरों का अमीर, बादशाहों का बादशाह था, राजाओं का राजा। वो आपके लिए मेरे लिए गरीब बना ताकि आप और हम अमीर हो जाए। हालेलुया। बाजू लोग बोलो अमीरी मेरी है। अरे बोलो ना यार, बोलना बहुत जरूरी है। अमीरी मेरी है। किसी लड़की का नाम है तो लड़के लोग मत बोलो। कभी कभी कुछ ऐसे शब्द रहते हैं, लड़की का भी नाम रहता है। हालेलुया। सो अमीरी हमारी है। हालेलुया। सो तीन, तीन चीज जो उन्होंने सोना दिया, लोबान दिया, गंधरस दिया, और तीन बातें जो उन बुद्धिमान लोगों ने की कि वे यीशु को मिलने आए और आकर उन्होंने उसको दंडवत किया, उसकी आराधना की और उसे भेंट दिया और फिर चले गए। ऐसे लोग होना चाहिए विश्वासी लोग। हमेशा प्रभु को मिलने के लिए तरसना चाहिए, मिलने के लिए। पता नहीं कितने लोगों के अंदर ये तड़प है। हालेलुया। मिलने के लिए मैं आज भी मेरे यीशु को मिलने के लिए तड़पता हूं और मिलना पसंद करता हूं। पूछो क्यों? पूछो ना क्यों? प्यार जो किया है उसे। देखो ये सब बातें सबको समझ में नहीं आता। मोहब्बत में पागल वही होते हैं जो मोहब्बत कर बैठते हैं। सही कहा ना? बाजू लोग बोलो सही कहा। हाँ, मोहब्बत में वही लोग पागल होते हैं जो मोहब्बत कर बैठते हैं, जिनको मोहब्बत ही नहीं काहे का पागल।
तो ये चीज हमारे जीवन में होना चाहिए कि ऐसे मसीह लोग होना चाहिए कि यीशु को मिलने के लिए तरसना चाहिए, तड़पना चाहिए। बहुत बार हमारा बहुत सारा काम ऐसा भीड़ हमारे सामने आ जाती है। और bible में के, bible, bible में लिखा है कि यीशु मसीह ने एक बार भीड़ ने जब घेर लिया तो भीड़ को यीशु मसीह जुदा कर दिए, अलग कर दिए, और लिखा है कि वो अकेले में चले गया पिता के साथ समय बिताने के लिए। आज हम लोग भीड़ को जुदा, जुदा नहीं कर पाते, भीड़ से हम अलग नहीं हो पा रहे हैं। इतना हमको हमारे कामों ने, हमारे, आ, प्रोग्राम में और हमारे जान पहचान के लोगों ने हमें इतना घेर लिया है कि हम उनके बीच में से निकल ही नहीं पा रहे। लेकिन अगर दीवाने बनोगे, आशिक बनोगे, तो कुछ भी करके आप निकल जाओगे। एक चीज बोलना चाहता हूं, बहुत साल पहले जब मैं प्रभु में नहीं था, बहुत साल पहले, 22 साल पहले एक पिक्चर देखी थी। बाप उसका कहता लड़की को, देखता हूं तू कैसे बाहर जाती है। उसको रूम में बंद कर दिया, ताला लगा दिया, दरवाजे के बाहर वॉचमैन भी लगा दिया। अब वो क्या सोच रहा है, बेटी घर में। सुनिए, उसने खिड़की से निकल के, और गैलरी था, गैलरी में वो दुपट्टा, दुपट्टे में दुपट्टा, दुपट्टे में दुपट्टा बाँध के पूरा रस्सी बना के नीचे उतर के भाग गई। पूछो ना किधर? उसके आशिक को मिलने। जिन्हें प्यार होता है ना, उन्हें प्यार करो, बोलना नहीं पड़ता है। फिर से रिपीट करता हूं, जिनको प्यार होता है ना, उनको बोलना नहीं पड़ता प्यार करो। कितने लोगों को समझ में आ रहा है? क्या आपके जीवन में आप ऐसे हैं कि यीशु को सच में प्यार करते हैं? हेलो, प्रभु का एक दास है, कहता है मैं इतना बिजी हूं, इतना बिजी हूं कि पूछो मत, मैं इतना बिजी हूं, फिर भी जब तक मैं 3 घंटा प्रार्थना ना कर लूं मैं कोई काम नहीं करता। हालेलुया। तो परमेश्वर को मिलने के लिए कितना आज हम तड़पते हैं। हमारी जिंदगी का सारा समय बस हमारे कामों में इधर उधर खत्म हो जा रहा है। मेरे प्यारों, मैं आपको सच्चाई सिखा रहा हूं, प्रभु से प्यार करना सीखो, उसको समय देना सीखो, उससे मिलना सीखो, उसकी आराधना करना सीखो। कई लोग आराधना के टाइम उनका मन इतना भटकते रहता है, इतना भटकते रहता है, और मन में सोचते कब खत्म होगा, कब खत्म, कब खत्म होगा। क्यों मालूम है? तभी तो बैठने मिलेगा ना।
और पूरी आराधना खत्म हो जाती है, फिर भी लोगों का मन भटकते रहता है, उसे कनेक्ट नहीं हो पाता है। पता है जल्दी से किसी का मन किसी से, किसी का मन किसी से कैसे जुड़ जाता है? जब दोनों के बीच में गहरी मोहब्बत होती है ना, तो फट करके वो लोग कनेक्ट हो जाते हैं, उनका मन है ना अटैच हो जाता है। और आज हमारा मन इतना भटका हुआ है कि परमेश्वर के साथ एक घंटा लोग प्रार्थना में बैठते हैं और खुश होते हैं, मैंने घंटा प्रार्थना किया। हालांकि एक्चुअली वो आपकी तैयारी थी। जब समय आया प्रभु से मन कनेक्ट होने का, तो हमने वो बोलते हैं ना जैसे चार्जर निकाल दिया। तो कई लोगों का मन प्रभु से जुड़ने के लिए एक एक घंटा दो दो घंटा चले जाता है। हालेलुया। इसलिए क्रिसमस, अगर आप क्रिसमस का अर्थ जानना चाहते हो तो तीन बात हमेशा मेरी याद रखो, मैं ख़त्म कर रहा हूँ। जिंदगी भर मरते दम तक कितना भी बिजी रहो, कितना भी बिजी रहो, लेकिन खुदा को मिलना ना भूले, वो भी रोज। प्रभु इतना वफादार था कि रोज आदम हव्वा को आके मिलता था। खुदा से बिजी कोई है क्या? लेकिन वो रोज आके आदम हव्वा को मिलता था। क्या आज हम परमेश्वर को मिलते हैं क्या? क्या हम उसको आराधना हमारे जीवन से, हमारे बातों से, कामों से, सोच से, हमारी आदत से उसको आराधना देते हैं क्या? बहुत बार विश्वासी लोग झूठ बोल लेते हैं, गलत बोल के पैसे कमा लेते हैं, कई ऐसी गलत गंदी चीज़ें देखते हैं, पिछले गाने सुनते, गाने पे नाचेंगे। मैं एक ही, एक ही चीज़ पूछ के मैं ख़त्म कर रहा हूँ, क्या ये सारी चीज़ें प्रभु को पसंद है क्या? और ये सब करके हम सच में जाएंगे स्वर्ग में? हाँ, जो मूर्ख कुंवारियाँ थी ना, वो यीशु से करती थी प्यार और यीशु के आने का करती थी इंतजार, फिर भी लटक गई क्योंकि जीवन नहीं था तैयार। हेलो, आज बहुत सारे लोग यीशु से प्यार करते हैं, जीसस आई लव यू, और उसके आने का इंतजार भी कर रहे, लेकिन सच्चाई कहना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग लटक जाएंगे। क्यों मालूम है? उनका जीवन तैयार नहीं है, उनका लाइफ राइट नहीं है, सही नहीं है। तो यीशु से प्यार करके इंतजार करके भी फायदा नहीं है। प्यार करना अच्छी बात है, इंतजार करना भी अच्छी बात है, लेकिन अपने आप को तैयार करना सबसे बड़ी बात है। हालेलुया। बाजू वाले को बोलो, अपने आप को तैयार करना सबसे बड़ी बात है। दूल्हा दुल्हन को सजाने के लिए नहीं, ले जाने के लिए आता है। हाँ, दूल्हा दुल्हन को सजाने के लिए नहीं, लेके जाने के लिए आता है। सजने संवरने का काम तो आपका और हमारा है। एक पल के लिए ऐसा सोचो कि अगर आज की रात यीशु आ गया या आज की रात मेरा प्राण निकल गया, क्या मैं सच में स्वर्ग में जाऊंगा? अगर स्वर्ग में नहीं गए तो दूसरी जगह जो है वो नरक है। और कुछ लोग इतने हटीले हैं, मुझे नहीं पड़ता फर्क कि मैं स्वर्ग जाऊंगा कि नरक।
मुझे तो फर्क पड़ता है। हालेलुया।